Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम सिंपल और आसान तरीके से काना की नैपी ड्रेस बनाने वाले हैं। इस तरह की ड्रेस मैंने आपको सिलाई से भी बताई है, आज मैं आपको क्रोशिया की हेल्प से बता रही हूँ। ये रहा इसका मेजरमेंट चार्ट सभी साइज के लिए, बहुत सिंपल है, कुछ ज़्यादा मेजरमेंट ही नहीं है। चलिए पहना के दिखाती हूँ। ये हमें सबसे पहले इसे इस तरह से करके ऐसे क्रॉस कर देना है आगे, और उसके बाद हमारी आएगी ये डोरी। ये देखें, ये हम इसमें ऐसे डाल लेंगे। ये आप नेपी में डालेंगे डोरी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, मैंने ड्रेस में डाल दी है, फिर भी देखें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। इसे हम हल्का सा यहाँ पे ऐसे करेंगे और बांध देंगे। आप आगे बांध सकते हैं, पीछे बांध सकते हैं, जहाँ आपको ठीक लगे आप इसे बांध सकते हैं। देखिए मैंने बांध दिया, एक बार आगे ले आके भी बांध दूँगी ये ऐसे करके। अगर आप बिगनर भी हैं गाइस तो भी आपको ड्रेस बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। इसकी जो लंबी डोरी है आप कट कर सकते हैं या फिर डोरी छोटी बना सकते हैं। आप देखिए इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है, तो एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाइए और पहनाइए। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया हुआ है। अब देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे जो ऊन लिया है ये कढ़ाई करने के लिए आता है, बहुत पतला आता है। मैं इसे डबल करके यूज़ करती हूँ तो ये हमारे नॉर्मल ऊन के जितना मोटा हो जाता है। इसमें बिल्कुल भी रेसे नहीं आते, इसलिए मैं इसका यूज़ करती हूँ। आप पहनाइए कितना भी धुलिए, बहुत टाइम तक ये आपका चलेगा। और साथ में मैंने 2.5 mm में क्रोशिया हुक ली है। सबसे पहले हमें इस तरह से एक लूप बनानी है, ये देखें, ये ऐसे करके। अब इसमें अपने हुक को डालेंगे और इसे हम खींचेंगे इतना टाइट कि हमारी हुक आसानी से सरकती रहे। यहाँ पे हमें चेन बनानी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। हमने सात चेन बनाई। सात चेन बनाने के बाद पहली वाली चेन में डालेंगे और इसे हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक लूप बन गई। अब हमें क्या करना है, देखें एक, दो, हमने दो चेन बनाई। ये अभी जो हमने दो चेन बनाई इसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं। हम इस तरह से करेंगे और यहीं नीचे हम, हमें होल में नहीं डालना है, यहाँ चेन में इस तरह से डालना है। उनको निकाला और ये हमने देखिए दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार, इसे डबल क्रोशिया बोलते हैं। ये निकल गई हमारी एक डबल क्रोशिया। हमने स्टार्टिंग में दो चेन बनाई, उसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं और एक हमने डबल क्रोशिया बना ली। अभी तक हमारे पास टोटल दो डबल क्रोशिया हो गई। फिर हम इस तरह से करेंगे, यहाँ पे डालेंगे, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। यहाँ पे हमारे पास तीन डबल क्रोशिया हो। यहाँ पे हमारे देखिए तीन हो गई हैं डबल क्रोशिया, हमें टोटल पाँच बनानी है। इस तरह से डालेंगे और ये हमने चार और ये पाँच, पाँच हमने यहाँ पे बना ली। पाँच बनाने के बाद हम इसे टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद हमें क्या करना है, इस तरह से हमने एक और दो, दो चेन बनाई। अभी जो हमारी पहली चेन है इसमें हम डालेंगे और इस तरह से डबल क्रोशिया बुनेंगे। एक डबल क्रोशिया यही सेम जगह डाल के एक और डबल क्रोशिया बुननी है। ये दो हो गया। अब बीच की जितनी भी चेन है सब में हमें एक एक बार बुनना है। ये देखें, ये इस तरह से और ये जो हमारी लास्ट वाली चेन है, इसमें हम फिर से दो बार बुनेंगे। इस तरह से किया, लास्ट चेन में डाला, ये देखिए एक डबल क्रोशिया और यही सेम जगह डाल के एक और डबल क्रोशिया, जिससे ये तिरछा होगा। फिर हमने टर्न करना है, टर्न करने के बाद सेम वही चीज़ हमारी रिपीट होगी। ये देखें एक और दो, दो चेन बनाई है। फर्स्ट चेन में हमने एक बार डबल क्रोशिया, सेम जगह एक और बार डबल क्रोशिया, और बीच की सभी चेन में हम एक एक बार बनाएंगे। ये देखें इस तरह से ये हमारा चौड़ा होता चला जाएगा ऊपर की साइड में। एकदम इजी है गाइस, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से मैंने आपको सिलाई से भी बनाना बताया है। अब देखिए लास्ट चेन है, इसमें हम फिर से दो बार बनाएंगे, ये ऐसे करके। इसी तरह से हमें इसे थोड़ा लंबा करना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे इतना बुन दिया है। हमारी यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः रो बुन गई है। अब जो सातवीं रो है वो हम कैसे बुनेंगे, आप देखें एक दो, दो चेन बनाया। अब यहाँ डबल क्रोशिया की जगह हाफ डबल क्रोशिया बुननी है। फर्स्ट चेन में डालिए, फंदे को निकाला, तीन फंदे, तीनों को एक साथ उतार दिया। फिर इस तरह से किया, सेम चेन में हम एक बार और बनाएंगे। अब बीच की सभी चेन में हमें एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनानी है। देखिए इस तरह से लपेटते हैं यहाँ पे, ये देखिए हुक में लपेटा, चेन में डाला, पीछे से फंदे को निकाला, तीन फंदे तीनों को उतार दिया। इसी तरह से पूरी रो कंप्लीट करेंगे। लास्ट वाले में हमें दो बार बनाना है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे अपना कंप्लीट कर लिया। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रो बुन गया है। नैपी हमारी कंप्लीट हो गई। अब इसी में हम चोली ऐड करेंगे। तो चोली के लिए यहाँ पे हमें क्या करना है, इसे इस तरह से मोड़ना है बीच से और सेंटर पे मार्क कर लेना है। ये हमने मार्क कर दिया। अब चोली में हमारे कोई भी फंदे बढ़ेंगे नहीं। ये देखिए इस तरह से किया हमने यहाँ पे एक दो, दो चेन बनाई और अब यहाँ पे हमें सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बुननी है। ये देखें सभी चेन में इस तरह से एक एक बार डबल क्रोशिया बुनते हुए सेंटर तक आएंगे जहाँ तक हमने मार्क लगाया है। एकदम इजी है, आसानी से बना सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है और बहुत खूबसूरत इसकी फिनिशिंग भी आती है। ये देखें एकदम सेंटर वाले मार्क तक मैंने इसे बुन दिया है, आधा हमारा बुन गया है। अब हमें इसे यहीं से ऐसे टर्न कर लेना है और टर्न करने के बाद फिर हम अब इतने ही दूर में नॉर्मल डबल क्रोशिया बुनेंगे, कोई भी हमारे फंदे बढ़ेंगे नहीं। सॉरी ये देखें एक, एक और बुनना पड़ेगा, यहाँ पे सेंटर का मार्क थोड़ा सा आगे है, ये इस तरह से। अब बस ये देखें नॉर्मल हम बुनते चले जाएंगे, डबल क्रोशिया हम इस तरह से करेंगे और हमें बुनते चले जाना है, कोई भी फंदे हमारे बढ़ेंगे नहीं।
आप चाहे तो यहाँ पे गिन भी सकते हैं कि एक रो में आपकी कितनी डबल क्रोशिया बन रही है, उतनी ही आप रिपीट करते चल जाएँ। जैसे कि आप देखिए नीचे वाले रो में हमें दो, दो चार, दो छः और दो आठ मिली है, आठ नहीं एक नौ मिली है। ये देखिए चेन भी है यहाँ पे हमारी, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, एक नौ मिली है। तो अभी हमारे पास ऊपर ये देखें दो, दो चार, दो छः हो गई है, छः के बाद ये देखिए सात और ये आठ और ये नौ, हमें यहाँ पे भी नौ मिल गई। ऐसे ही ये हमारी नौ नौ की रिपीट होती चली जाएगी। अभी हमने दो रो बुनी है, ये देखिए अभी हमने जो दो चेन बनाई उसे हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं और एक डबल क्रोशिया हमने बना ली, टोटल दो डबल क्रोशिया हो गई। ये तीन, ये हमारी चार। एकदम इजी है, आसानी से बना सकते हैं गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये देखें ये पाँच, अभी मैं आपको सभी साइज में बताऊंगी कैसे क्या करना है। छः, सात, ये हमारा आठ और ये नौ। तो चलिए मैं इसे लंबा करती हूँ। यहाँ पे भी हमें टोटल सात रो ही बुननी है जितनी हमने नैपी में बुनी है। चलिए बुनती हूँ, तीन रो हो गई है, चार और बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे भी सात रो बुन ली है। यहाँ पे भी हमने छः रो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की बुनी थी। सेम वही चीज़ यहाँ पे भी किया है, छः रो डबल क्रोशे की और सातवीं हाफ डबल क्रोशे की। अब इस तरह से हम एक चेन बनाएंगे थोड़ा सा लंबा करके और इसे हम कट कर देंगे। ये हो गया हमारा, आप देखें ये एक साइड का हमारा हो गया। अब दूसरी साइड का हमें यहाँ पे बुनना है, सेम यही पट्टी हमारी बुनेगी। अब देखिए कैसे बुनना होता है, ये हम सेम होल में डालेंगे। यहाँ पे हमें नौ चाहिए तो मैंने गिना है, मेरा आठ यहाँ तक आ रहा है, नौवां हम इसी में डाल के बुन लेंगे। जितनी हमें इधर चेन चाहिए उतनी ही हमारे इधर भी होनी चाहिए, चेन नहीं डबल क्रोशिया। ये देखें इस तरह से हमने एक और दो, दो चेन बना ली, इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। इस तरह से किया। अब हमें यहाँ पे आठ और मिल जाएंगी चेन, तो हमारी टोटल नौ डबल क्रोशिया हो जाएगी। हमारी दो बन गई, ये देखें तीन बन गई, ये चार बन गई, ये पाँच बन गई। अगर आपको double crochet, half double crochet, single crochet चलाना नहीं आता है तो मैंने इस पर भी एक वीडियो अपलोड कर रखी है। देखिए दो दो चार एक पाँच हुई है, पाँच के बाद ये हमारी छः हो गई, ये सात हो गई, ये हमारी आठ हो गई और ये हमारी लास्ट नौ हो गई। बस फिर सेम चीज़ हमें वही करना है, इसे लंबा करके और नॉट लगा के कट कर देना है। सात रो हम इसे बुनेंगे। चलिए बुनती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए हमारा यहाँ पे ये बन गया है, ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अगर मैं आपको सभी साइज का बताऊं तो बहुत चेंज ही नहीं है, एकदम आसान है। सिर्फ हमें ये जो हमने यहाँ सात रो बुनी है यही हमें कम अधिक करनी है। स्टार्टिंग हम ऐसे ही सात चेन से करेंगे, चाहे जीरो साइज में बनाएं चाहे दस नंबर में बनाएं। सात चेन से स्टार्टिंग करेंगे, पहली रो में हमारा पाँच डबल क्रोशिया रहेगा, उसके बाद हमारा बढ़ता चला जाएगा। तो मैंने यहाँ पे टोटल सात रो बनाई है, जिसमें से छः रो डबल क्रोशिया की और सातवीं हमारी हाफ डबल क्रोशिया की है, तो हम इसे सिक्स पॉइंट फाइव बोलते हैं। ये देखें ये मैंने चार नंबर के काना के लिए बनाई है, तो चार नंबर के काना के लिए सिक्स पॉइंट फाइव में छः रो डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की। अब जीरो साइज़ में देखिए आपको चार रो बनानी है, चार रो डबल क्रोशे की।
एक चीज़ और क्लियर करूँ, जितना हमने यहाँ पे बनाया है उतना ही हमें आधा आधा डिवाइड करके ऊपर भी बुनना है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। एक नंबर में हम पाँच रो नैपी के लिए बनाएंगे डबल क्रोशे की, दो नंबर में हमारी छः रो रहेगी जिसमें से पाँच रो डबल क्रोशे की और छठी हाफ डबल क्रोशे की रहेगी। तीन नंबर में छः रो छः रो डबल क्रोशे की, चार नंबर में हमारी रहेगी सात रो जिसमें से छः डबल क्रोशे की और सातवीं हाफ डबल क्रोशे की, जैसा कि हमने यहाँ नैपी के लिए बनाया। नैपी की ही मेजरमेंट बता रही हूँ क्योंकि नैपी के बाद सेम यही इतना हमारा बुन जाएगा। पाँच नंबर में हमें आठ रो बुननी है नैपी के लिए, आठ रो हमारी डबल क्रोशे की। छः नंबर में नौ रो नौ डबल क्रोशे की, सात नंबर में दस रो दस रो डबल क्रोशे की, आठ नंबर में बारह रो बारह डबल क्रोशे की, नौ नंबर में चौदह रो चौदह डबल क्रोशे की और दस नंबर में सोलह रो सोलह रो हमारी डबल क्रोशे की रहेगी। तो इस तरह से आप इसे बुन के कंप्लीट करिए। अब हमें इसमें डोरी डालनी है, तो डोरी बहुत ईजी है, सिंपल सी हमें चेन बना लेनी है डोरी के लिए। ये हमने देखिए चेन बना ली है, इसे हमें डालना कहाँ है, ये जो देखिए हमारा डिवाइड हुआ उसके नीचे वाली जो सातवीं रो है हमने हाफ डबल क्रोशे की बुनी है यहाँ, उसी में हम इस तरह से करके डालेंगे। आपको भी अपनी नैपी की लास्ट वाली रो है उसी में डाल देना है। एकदम आसान तरीका बताया है, इस तरह से मैंने आपको सिलाई में भी बताया हुआ है, आप चेक करिएगा। एकदम ईजी है, आसानी से बन के रेडी हो जाता है। सिलाई में मैंने आपको रेड कलर से बताया था, है थंबनेल देख के ही आपको पता चल जाएगा। ये देखिए हमारी ड्रेस रेडी है। अब चलिए पहना के दिखा देती हूँ। ये देखिए गाइस, यहाँ पे हमारी ड्रेस जो है रेडी हो गई है। आप मेजरमेंट चार्ट को लेके बिल्कुल भी डाउट ना करें, मेरे पास सभी साइज के कान्हा है। ये सभी कान्हा जी को मैंने वीडियो बनाने के लिए ही रखा हुआ है, तो आपको सभी साइज के कान्हा मिल जाएंगे, इसलिए मेजरमेंट चार्ट आपको एकदम परफेक्ट मिलेगी। आसानी से बनाइए और पहनाइए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे। इसे पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखाया हुआ है।